किन्नू में पॉलिनेशन 80 प्रतिशत हो चुका है और बारीक फल बन चुका है किन्नू का। इस अवस्था में कई बार थ्रिप्स के अटैक के कारण किन्नू के फ्रूट की क्वालिटी, इसमें जो छिलका होता है उस पर स्क्रैच पड़ जाते हैं। तो आप ध्यान रखें, जैसे ही आपका 100 प्रतिशत पॉलिनेशन हो जाए और आपको लगे कि आपके बाग में थ्रिप्स का अटैक है तो इथियोन दो एमएल प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर स्प्रे करें ताकि थ्रिप्स और माइट नियंत्रित हो सके और जिससे आपके जो किन्नू का फल है वो स्क्रैच फ्री हो, स्क्रैच ना आए उस पर। इथियोन दो एमएल प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर स्प्रे करें। धन्यवाद किसान भाइयों।